जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज हमारी क्लास टेन है HP_Police Daily Mix GK की। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे टॉप 15 प्लस क्वेश्चन जो कि आपके हिमाचल पुलिस एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। इस वीडियो में HP GK, India GK और साथ में कुछ जनरल साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आपके आने वाले HP Police exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगर आपने हमारी अभी तक पिछली वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पे जाके आप उनको देख सकते हैं या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा जहां से आप हमारे क्लासेस को देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताऊं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट है जो कि रहेगा एक साल के लिए और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम्स को। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और बुक्स। सो जल्दी से जल्दी हंड्रेड परसेंट श्योर सक्सेस के लिए आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का और HP GK का ही फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आया है, त्रिगत किन दो भागों में बंटा हुआ था? तो त्रिगत जो है ये दो भागों में बंटा हुआ था। फर्स्ट वन है हमारा नगरकोट और दूसरा है जालंधर। नगरकोट की बात करूं तो ये हमारा पड़ता है डिस्ट्रिक्ट Kangra में, जो कि हमारा नगरकोट का किला भी है, और जालंधर हमारा पड़ता है पंजाब में। तो पहले ये पंजाब का ही हिस्सा था जिसको बाद में दो हिस्सों में बांट दिया गया। सो फर्स्ट था हमारा नगरकोट और सेकंड था जालंधर। नेक्स्ट वन है हिमाचल प्रदेश में चुकंदर का बीज कहाँ पर पैदा किया जाता है? Where is the beet seed production in Himachal Pradesh? आपके लिए बाइलैंग्वेज क्वेश्चन है, जिसको हिंदी में समझ आता है वो हिंदी वाला क्वेश्चन रीड कर सकता है, और जिनको इंग्लिश में, अ, थोड़ी अंडरस्टैंडिंग होती है क्वेश्चन के लिए वो इंग्लिश में रीड कर सकता है। तो चुकंदर का बीज जो है, बीट सीड जो है, हिमाचल में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होती है उसकी किन्नौर की, और पूरे देश भर में जो है यहाँ से चुकंदर का बीज तैयार किया जाता है। नेक्स्ट वन है हिमाचल प्रदेश पुलिस प्रशिक्षण केंद्र किस जिले में स्थित है? In which district is the Himachal Pradesh police training centre is located? तो हिमाचल का जो पुलिस ट्रेनिंग सेंटर है जिसको पीटीसी नाम के नाम से जानते हैं, जो कि हमारा पड़ता है डिस्ट्रिक्ट Kangra में। अगर मैं परफेक्ट लोकेशन की बात करूं तो ये पड़ता है Palampur ड्रोह में। तो ड्रोह जो है वो हमारा डिस्ट्रिक्ट Kangra में पड़ता है और जहाँ पे हमारा पुलिस ट्रेनिंग सेंटर है, अ, हिमाचल का। और जुलाई उन्नीस सौ पचानवे में इसकी, अ, एस्टेब्लिशमेंट की गई थी। काफ़ी सहयोग रहा था उस टाइम के जो हमारे हिमाचल के मुख्यमंत्री थे, अ, शांता कुमार जी, उन्होंने काफ़ी सहयोग किया था। यहाँ से एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है, हाल ही में पीटीसी जो हमारा ड्रो है हिमाचल पुलिस, अ, का प्रशिक्षण केंद्र है, उसको पूरे देश भर में फर्स्ट प्राइज़ जो है वो दिया गया है पुलिस प्रशिक्षण के लिए। तो अभी हाल ही में उनको ये प्राइज़ जो है वो दिया गया है। तो काफ़ी बड़ी बात होती है, हिमाचल का पुलिस ट्रेनिंग सेंटर जो है उसको पूरी, अ, पूरे इंडिया में टॉप स्थान पर उसको रखा गया है। नेक्स्ट वन है हिमाचल में अंबुजा सीमेंट की फैक्ट्री कहाँ पर स्थित है? Where is the Ambuja cement factory in Himachal Pradesh? तो काफ़ी बार क्वेश्चन ये पूछा जाता है, सबसे पुरानी हमारी ये कंपनी भी है और अंबुजा सीमेंट की फैक्ट्री जो है हिमाचल में ये है दालरा घाट में, जो कि पड़ती है डिस्ट्रिक्ट सोलन में। नेक्स्ट वन है, हिमाचल के किस शहर में पागल कुत्ता निरोधक वैक्सीन का निर्माण किया जाता जाता है? तो मैड डॉग वैक्सीन मैन्युफैक्चर जो है वो ऐसी कौन सी हिमाचल की सिटी में की जाती है? तो वो है हमारी कसौली। आपको कमेंट में बताना है कि कसौली जो है वो हिमाचल के किस ज़िले में पड़ता है। मोस्टली यहाँ पे बच्चे थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं, शिमला, सिरमौर या फिर सोलन में। तो आपको कमेंट बॉक्स में इसका सही आंसर बताना है। नेक्स्ट वन है, चौंतड़ा घाटी मंडी ज़िले में कहाँ पर स्थित है? तो चौंतड़ा वैली जो है ये हमारी पड़ती है मंडी ज़िले के जोगिंदर नगर नामक स्थान पर। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसी के जो साइड में अगर मैं बात करूँ तो हमारी बीड़ बिलिंग भी है। और बीड़ बिलिंग की अगर मैं बात करूँ तो बीड़ बिलिंग को जाने का जो रास्ता वो डिस्ट्रिक्ट मंडी से है, लेकिन बीड़ बिलिंग जो है ये हमारी पड़ती है डिस्ट्रिक्ट Kangra में। नेक्स्ट वन है, लघु हिमालय की सबसे बड़ी श्रृंखला कौन सी है? Which is the largest chain of miniature Himalayas. तो सबसे बड़ी श्रृंखला जो है लघु हिमालय की वो है हमारी पीर पंजाल पर्वत श्रेणी। नेक्स्ट वन है, ब्यास नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? Which is the largest tributary of the Beas river. तो ब्यास रिवर की जो सबसे बड़ी सहायक नदी है वो है पार्वती नदी। ब्यास नदी की बात करूँ तो बिपाशा इसका पुराना नाम है, संस्कृत साहित्य में इसको बिपाशा के नाम से बोला जाता है। और जो हमारी ब्यास नदी है ये मुख्यतः डिस्ट्रिक्ट Kangra और हमीरपुर से बहती है। नेक्स्ट वन है, पंडोह डैम किस नदी पर है? तो पंडोह डैम जो है ये भी हमारा ब्यास नदी पर बना है, जो कि चौदह स्क्वायर किलोमीटर का ये हमारा बना है, जो कि हिमाचल का सबसे छोटा डैम है। और ये अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये हमारा पड़ता है डिस्ट्रिक्ट मंडी में, डिस्ट्रिक्ट मंडी में ये हमारा पंडोह डैम है। नेक्स्ट वन है, हिमाचल के कौन से नेता बीसीसीआई के अध्यक्ष भी रह चुके हैं? तो हिमाचल के ऐसे कौन से नेता हैं जो कि बीसीसीआई के अध्यक्ष रह चुके हैं? तो उनका नाम है अनुराग ठाकुर जी। अगर प्रेजेंट की बात करूँ तो हमारे ये स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर हैं। पूरे ऑल इंडिया की मैं बात करूँ, राज्य वित्त मंत्री जिनको कहा जाता है अनुराग ठाकुर जी हैं वो हमारे, और जो हमारे केंद्र के वित्त मंत्री हैं उनका नाम है निर्मला सीतारमन। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बीसीसीआई के अध्यक्ष भी रह चुके हैं, प्रेजेंट में लोकसभा के अध्यक्ष भी ये हैं। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश के किस जिला की रुमाल कला विश्व प्रसिद्ध है? तो हिमाचल का ऐसा कौन सा जिला है जहाँ की रुमाल कला और साथ में बात करूँ तो चप्पल जो है वो पूरे विश्व में प्रसिद्ध है? तो वो है हमारा डिस्ट्रिक्ट चंबा। चंबा में जो है वो मुख्यतः रावी नदी जो है वो बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में तेरहवीं विधानसभा के चुनाव कब प्रस्थापित हुए थे?
When were the election of the thirteenth assembly in Himachal Pradesh proposed? तो तेरहवीं जो असेंबली हुई थी, विधानसभा हुई थी, उसके चुनाव जो हुए थे वो हुए थे 2017 में। अगर मैं बात करूं कि वर्तमान में जो हमारी जयराम की सरकार है, जो हिमाचल के मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर जी, उनकी जो वर्तमान में सरकार है वो हमारी तेरहवीं विधानसभा है जो कि 2017 में बनाई गई थी। टोटल मैं अगर यहाँ पे एम एल एज़ की बात करूँ कि टोटल जो हमारी सीट है विधानसभा की वो है हमारे पास वर्तमान में 68। और मैं अगर यहाँ से बात करूँ कि जब हमारी फ़र्स्ट टाइम असेंबली बनी थी, जिसको हम 1951 टू 1952 बोलते हैं कि पहले इलेक्शन हुए थे उन्नीस सौ इक्यावन बावन में, उस टाइम के जो हमारे सदस्य थे विधानसभा के, उस टाइम थे हमारे टोटल 36 सदस्य। नेक्स्ट वन है अंतर्राष्ट्रीय शिवरात्रि मेला कहाँ पर मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय शिवरात्रि मेला मनाया जाता है मंडी में, जो कि हमारे पूरे विश्व में फेमस है। नेक्स्ट वन है नाथपा झाकड़ी परियोजना किस नदी पर है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। मोस्टली HP_SSC इसी टाइप के क्वेश्चन जो है बार बार आपके एग्जाम में पूछता है। तो नाथपा झाकड़ी परियोजना जो है ये बना है हमारा सतलुज नदी के ऊपर। सतलुज नदी हिमाचल की सबसे बड़ी नदी है और अगर इसकी टोटल कैपेसिटी की बात करूं इस प्रोजेक्ट की तो 1500 मेगावाट इसका टोटल कैपेसिटी है। नेक्स्ट वन है लास्ट क्वेश्चन वीडियो का, संस्कृत साहित्य में बिपाशा किस नदी का नाम है? तो बिपाशा संस्कृत लिटरेचर में ब्यास नदी को बोला जाता है। मैंने अभी क्वेश्चन ये रिपीट किया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सबके लिए। सो आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप के साथ आप ज़रूर जुड़ें जिसमें आपको डे टू डे के करंट अफेयर, साथ में एचपी और साथ में जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा जहां से आप इसको इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा हिमाचल पुलिस का एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है जो कि आपको सक्सेस दिलाएगा 2021 में। सो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें। जल्दी ही नई वीडियो के साथ मिलेंगे जिसमें और ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे HP_Police एग्ज़ाम के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।